हेलो दोस्तों, नोटिफाई Knowledge में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं UP Scholarship 2021-22 के बारे में। फ्रेंड, बहुत ही बड़ी खुशखबरी सामने निकल के आई है। चाहे किसी भी कैटेगरी के स्टूडेंट हो, चाहे ओबीसी, एससी, एसटी, माइनॉरिटी या फिर जनरल, किसी भी कैटेगरी के स्टूडेंट हो, आज उनकी स्कॉलरशिप बहुत ही रिकॉर्ड तोड़ छात्रवृत्ति उनके अकाउंट में ट्रांसफर की गई है, वो भी एपीबीएस के माध्यम से डायरेक्ट उनके अकाउंट में पैसे ट्रांसफर हुआ है। ठीक है, जो लोग का भी अभी स्कॉलरशिप नहीं आया, आया है उसके लिए क्या न्यूज है, और आज आपको हम लाइव प्रूफ दिखाएंगे कि किन किन छात्रों की स्कॉलरशिप आई है और किस डेट में आई है। तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। जो लोग भी नए हैं या फिर मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि रुपए छप्पन हजार छह सौ रुपए क्रेडिट टू अकाउंट, ठीक है, यहाँ पे A P B S credit, ठीक है, सी आर क्रेडिट, और देखिए टोटल बैलेंस इनका इतना हुआ था। और देखिए ये आज ही का डेट है, इकतीस तीन दो हज़ार बाईस का ही आज का डेट है, और ग्यारह बज के सत्ताईस मिनट इकतालीस सेकंड पे इनके डायरेक्ट बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हुआ है छप्पन हजार छः सौ रुपये, ठीक है। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी इनका अकाउंट नंबर यहाँ पे था, क्रेडिट विथ आठ हजार छः सौ पचास रुपये, आज ही का डेट यहाँ पे शो कर रहा है इकतीस तीन दो हज़ार बाईस, ठीक है। और देखिए दस बज के चौवालीस मिनट बयालीस सेकंड पे, यानी फ्रेंड आज का जो स्कॉलरशिप का अमाउंट है दस ही बजे से स्टार्ट हो गया था बच्चों के खाते में ट्रांसफर होना, और इनका जो है दस बज के चौवालीस मिनट बयालीस सेकंड पे इनका जो आठ हज़ार छः सौ रुपये डायरेक्ट उनके बैंक खाते में ट्रांसफर हो चुका है। फ्रेंड बात करते हैं इनका, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे डेट लिखा है, सॉरी फ्रेंड, यहाँ पे टाइम लिखा है दस बज के छियालीस मिनट, ठीक है। इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो इनका अकाउंट नंबर जो भी रहा होगा, इनके में भी आज छप्पन हजार छः सौ रुपये ट्रांसफर हुआ है इकतीस तीन दो हज़ार बाईस, यानी आज ही के डेट में, और दस बज के चौवालीस मिनट उनतालीस सेकंड पे इनका पैसा जो है इनके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया गया है। ओके ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ देखिए इनका अकाउंट नंबर है क्रेडिट विथ रुपए तिरपन हजार तीन सौ रुपये, देखिए तिरपन हजार तीन सौ रुपये, और आज ही का डेट है इकतीस तीन दो हज़ार बाईस, और इनका भी दस बज के चौवालीस मिनट चालीस सेकंड पे इनका जो पैसा है इनके अकाउंट में डायरेक्ट ट्रांसफर हुआ है, ठीक है। देखिए तिरपन हजार तीन सौ रुपये और आज ही का डेट यहाँ पे है। ओके तो फ्रेंड यहाँ पे देख लीजिए इनका अकाउंट, अकाउंट नंबर यहाँ पे था क्रेडिट विथ रुपए सैंतालीस हजार नौ सौ चालीस रुपये इनके अकाउंट में ट्रांसफर हुआ है, और आज ही का डेट है इकतीस तीन दो हज़ार बाईस। फ्रेंड इनका जो अकाउंट अमाउंट जो ट्रांसफ़र हुआ है दस बज के दस मिनट छब्बीस सेकंड पे, इनका जो पैसा है इनके बैंक अकाउंट में डायरेक्ट ट्रांसफ़र हुआ है दस बज के दस मिनट यानी छब्बीस सेकंड पे सैंतालीस हज़ार नौ सौ चालीस रुपये। तो फ्रेंड ये था प्रूफ जो आपको हमने दिखाया है, ये लाइव प्रूफ है आपको और आज ही बच्चों के अकाउंट में जो पैसे हैं ट्रांसफ़र होना स्टार्ट हो चुके हैं। बात कर लेते हैं फ्रेंड जिनका स्कॉलरशिप अभी तक नहीं आया है। देखिए जिनका स्कॉलरशिप आ रहा है उनका पूरा का पूरा स्कॉलरशिप नहीं आ रहा है, उनका आधा या फिर मतलब बहुत ही कम आ रहा है, ठीक है। यानी जो लोग चालीस हज़ार पैंतालीस हज़ार रुपये अपना फीस दिए थे उनका दस हज़ार बारह हज़ार रुपये आ रहा है। तो इससे साफ ये होता है कि जिन लोगों ने फॉर्म भरा है या फिर जिनका फॉर्म वेरीफाई हो चुका है, ऐसा लग रहा है कि मतलब इस बार सारे बच्चों का मतलब देने का तरीका है कि इस बार सारे बच्चों को इस बार जो पैसे हैं वो दिया जाए। जहाँ तक मेरी सोच है, बहुत सारे बच्चों की इसके पहले जो लोग भी बच्चे थे उनका जो पैसा था पूरा का पूरा आता था। अगर आप लोग तिरपन हज़ार या फिर पचपन हज़ार रुपये पे करते थे तो उनको पूरा का पूरा पैसा मिलता था, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है, इस बार बहुत कम कम पैसे आ रहे हैं। तो जहाँ तक मेरी सोच है, लग रहा है कि जिन बच्चों का फॉर्म वेरीफाई हो चुका है, यानी verify recommended by district scholarship committee दिखा रहा है, उनको मतलब कम या फिर ज़्यादा कुछ ना कुछ जरूर मिलेगा इस बार, ठीक है। तो हो सकता है कि परसेंटेज क्राइटेरिया इस बार ना रखा जाए, इस बार इस उम्मीद से दिया जाए कि जो लोग भी फॉर्म भरे हैं, जिनका फॉर्म करेक्ट है, उनको कुछ ना कुछ छात्रवृत्ति का लाभ दिया जाए। तो फ्रेंड आप लोग निश्चिंत रहिए, जो स्कॉलरशिप की डेट है वो भी बढ़ चुकी है, वो भी 10 अप्रैल तक हो चुकी है। आप लोग 10 अप्रैल तक वेट कीजिए। I hope आप सबको आपकी जो स्कॉलरशिप है, अमाउंट है, आपके अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगी, चाहे फ्रेश हो चाहे रिन्यूअल हो। आज चाहे फ्रेश हो चाहे रिन्यूअल, पूरे बच्चों का, ठीक है, B A, M A, B Ed, B S C, B T C, ठीक है, बी टेक, सारे बच्चों का फ्रेश रिन्यूअल, मतलब दोनों छात्रों का आज पैसा जो है ट्रांसफर हुआ है। तो जिनका नहीं हुआ है वो लोग परेशान ना हो, थोड़ा सा धैर्य बनाए रखे। 10 अप्रैल तक डेट बढ़ी हुई है, ठीक है, और उसके बीच आपको भी आपका जो स्कॉलरशिप का अमाउंट है मिल जाएगा। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में।